TSN senior secondary school Lohagal Ajmer. Corona काल में अब पाएं एनुअल फीस पर छह हजार रुपए की छूट। टोटल फीस अठारह हजार रुपए। For classes 11 science commerce art, no admission fee, no lab fee, free activity.
पाँच अगस्त को राम मंदिर शिलान्यास का कार्यक्रम है और वहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जाना है, लेकिन उसी के चलते पूरे देश में हाई अलर्ट जारी कर दिया है। गृह मंत्रालय की टीम ने तमाम राज्यों को जो सुरक्षा एजेंसियां हैं उन्हें अलर्ट पर जारी अलर्ट पर रहने के लिए निर्देशित किया है। और साथ ही आज अजमेर के अंदर इमरजेंसी रिस्पॉन्स की जो टीम है वो बस बस स्टैंड पर पहुंची है। बस बस स्टैंड पर जाकर सुरक्षा व्यवस्थाओं का उन्होंने जायजा लिया है और इसके साथ ही तमाम सुरक्षा की एजेंसियां जो हैं और जो खुफिया विभाग है उसको गृह मंत्रालय ने अलर्ट पर रहने के निर्देशित कर दिया है। अलर्ट मोड पर उनको रहने के लिए आ, कहा गया है और साथ ही आ, ये निर्देशित किया है कि 15 अगस्त और 5 अगस्त जो राम जन्मभूमि आ, का शिलान्यास कार्यक्रम है उसके मद्देनज़र देश के ऐसे इलाके इलाके जो हैं वहाँ पर सुरक्षा व्यवस्थाओं की आ, का जायजा लिया जाए, साथ में कड़ी निगरानी रखी जाए इन इलाकों के इलाकों पर जहां पर भी होटल, रेस्टोरेंट्स और कहीं भी अगर कोई संदिग्ध व्यक्ति दिखाई देता है तो उनके ऊपर निगरानी रखी जाए, उनकी मॉनिटरिंग प्रॉपर तरीके से की जाए। किसी प्रकार से सुरक्षा व्यवस्था में कोई चूक नहीं होनी चाहिए। ईआरटी का मूवमेंट और खुफिया विभाग को जो अलर्ट जारी हुआ है उसके मुताबिक अजमेर शहर की बाकी की जगह जिसमें रेलवे स्टेशंस और बस स्टैंड और शहर में आने वाले जो वाहन है उनकी भी सघन उनके ऊपर निगरानी रखी जाएगी, उनके ऊपर मॉनिटरिंग प्रॉपर तरीके से रखने के निर्देश निर्देश दिए गए हैं। और साथ ही जो पूरा सियासी माहौल इस वक्त राजस्थान में बना हुआ है, जिस तरीके से मुख्यमंत्री राज्यपाल से मिल रहे हैं और भाजपा के नेताओं का भी राज्यपाल से मिलने की जानकारी इस वक्त हमको मिली है, तो जो सूचनाएं मिल रही हैं उस सियासी माहौल के मद्देनज़र भी इस पूरे सुरक्षा अलर्ट को देखा जा रहा है। पूरे प्रदेश के अंदर बहुत सारे ऐसे शहर हैं जहां पर इस तरीके से सुरक्षा अलर्ट पर रहने के लिए निर्देशित किया गया है और ईआरटी की टीम ने बस स्टैंड पर आकर सुरक्षा व्यवस्थाओं का जायजा लिया है। और साथ ही अब 15 अगस्त तक जो सुरक्षा व्यवस्था है वो बेहद टाइट रखने के लिए निर्देशित किया गया है और जितने भी होटल और जो धर्मशालाएं हैं उनके ऊपर कड़ी निगरानी रखी जाएगी। साथ ही शहर में दाखिल होने वाले जो वाहन होंगे उन वाहनों के ऊपर भी सख्त निगरानी रखने के लिए निर्देशित किया गया है।